हेलो बच्चों, this is Deepak Rishi sir from Jayotri Academy. बच्चों, हमने लास्ट टॉपिक पढ़ाया था आपको चार्जिंग बाई कंडक्शन। आज उसी के जस्ट बाद एक अच्छा सा टॉपिक आया है चार्जिंग बाई induction. जैसे चार्जिंग बाई कंडक्शन को हम बोलते थे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, उसी तरीके से हम बोलेंगे चार्जिंग बाई induction को विदाउट कॉन्टैक्ट। इसको हम लिख सकते हैं विदाउट कॉन्टैक्ट। विदाउट कॉन्टैक्ट मतलब कि किसी बॉडी को अगर विदाउट कॉन्टैक्ट हमें चार्ज करना है तो कैसे करेंगे, इस चीज को हमें समझना है। जैसे मान लो मेरे पास कोई एक बॉडी है ए, ध्यान से समझना, जैसे मेरे पास बॉडी है ए, you know अभी ये बॉडी न्यूट्रल है। कैसी है? न्यूट्रल। ओके, ये बॉडी अभी न्यूट्रल है। जब ये बॉडी अभी न्यूट्रल है तो मैंने इसको चार्ज करना है, तो क्या करेंगे, हमें एक बॉडी को, मान लो हमें इस ए बॉडी को पॉजिटिव चार्ज करना है, पॉजिटिव लेके आना है, तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले हम जैसे ही इस बॉडी को पॉजिटिव चार्ज करेंगे तो इसके पास में एक बॉडी लेके आएँगे जिसके ऊपर केवल नेगेटिव चार्ज हो। कैसा हो? केवल नेगेटिव चार्ज। मैं एक बॉडी को लेके आया जिसके ऊपर केवल नेगेटिव चार्ज हो, उस नेगेटिव चार्ज वाली बॉडी को इसके पास में रखेंगे। अब चूँकि जब ये बॉडी न्यूट्रल है तो आपको पता है ये बॉडी है, तो इसके आउटर से आउटर सरफेस में इसके एटम्स होंगे, एटम्स के आउटर, आउटर सेल में इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इलेक्ट्रॉन्स जब होंगे, जैसे ही आप इस बॉडी को इसके पास में लेके आओगे तो क्या करेगा, अब चूँकि इसके आउटर सेल में इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन तो होंगे, बट क्या करेगा ये, अब ये एक्चुअली में ये पूरी की पूरी बॉडी हमने नेगेटिव ली है, कैसी ली है? नेगेटिव। तो क्या होगा, इसके आउटर सेल में प्रोटॉन भी होंगे, इलेक्ट्रॉन भी होंगे, तो क्या करेगा ये, आपको पता है कि नेगेटिव नेगेटिव वाले को रिपेल करता है और नेगेटिव प्लस वाले को अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पे इस साइड में केवल जो पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो सॉरी जो पॉजिटिव चार्ज है वो केवल यहाँ पे बचेगा, जो पॉजिटिव चार्ज है वो केवल यहाँ पे बचेगा, और बाकी के जितने भी आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सबके सब इधर आ जाएँगे। बट मेरा टास्क क्या है, मुझे इस पूरी बॉडी को पॉजिटिव चार्ज करना है। इस पूरी बॉडी को जो ए है अभी ये पॉजिटिव चार्ज करना है। क्योंकि सिंस अभी ये क्या हो गया, अभी इसका पोलराइज हो गया, क्या हो गया, पोलराइज, अभी इसका पोलराइज हो गया। अभी भी ये न्यूट्रल है, अभी भी ये न्यू, अभी चार्ज नहीं हुई है, अभी भी ये न्यूट्रल है, बस क्या हो गया कि पॉजिटिव चार्ज एक साइड और नेगेटिव चार्ज एक साइड। बट मेरा टास्क ये है, इस पूरी बॉडी को हमें पॉजिटिव चार्ज करना है। तो क्या करेंगे, ये पोलराइज बहुत अच्छी तरीके से अभी आगे पढ़ने वाले हैं हम लोग। ये बॉडी भी न्यूट्रल है, तो क्या करेंगे, इसके जस्ट पास में एक कंडक्टिंग बॉडी बी को लेके आएँगे। कौन सी, ध्यान से सुनना, एक कंडक्टिंग बॉडी बी को लेके आएँगे। जैसे ही कंडक्टिंग बॉडी बी को लेके आएँगे।